हाय दोस्तों, मैं भारती सिंह। आज आप लोग के लिए holi special gujiya लेके आई हूँ। होली में तो सबसे ज़रूरी चीज़ गुजिया ही होता है। तो चलिए कम टाइम में और आसान तरीके से हम शुरुआत
तो ये देखिए गुजिया बनाने के लिए हमने एक कटोरी मैदा लिया है और इसका चौथाई भाग रिफाइन ले ले। यहाँ आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, बल्कि घी में ज़्यादा अच्छा होगा और इसे हम अब मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्स हो गया है और ये मुट्ठी बंध रही है, फूटने से फूट रहा है। तो अब ये मिक्स हो गया है, इसमें हल्का हल्का पानी डाल के इसे रोटी के आटे की तरह गूंद लेंगे। ज़्यादा कड़ा भी ना हो। ये देखिए, अब हमने ये डो तैयार कर लिया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं और अब हम बनाते हैं इसका मसाला। सौ ग्राम हमने इसमें सूजी लिया है, क्योंकि हमने कम ही सूजी डाला है। अगर आप चाहे तो खोआ में भी बना सकते हैं। ये खाली खोए में भी बनता है और खाली सूजी में भी बनता है और दोनों में मिक्स करके भी बनता है। तो ये हमने हल्का ब्राउन कर लिया है इसे और अब ये ड्राई फ्रूट है, इसे भी हम थोड़ा सा सेक लेंगे। इसमें हमने डाल दिया है। अब खोआ को गर्म करने की बारी आती है तो खोआ भी हमने थोड़ा सा गर्म करके रख लिया है इसमें। अब ये गोला का हमने घिस के कद्दूकस पे तैयार करके रख रखा है, क्योंकि उसमें थोड़ा अच्छा आता है, उसे मिक्स कर दिया है। भूरा मिला देते हैं और ये इलायची पाउडर एक चम्मच। अब सारे को मिक्स कर लेंगे। हमारा मसाला अब तैयार है। ये देखिए, आप देख सकते हैं, कद्दूकस कर नारियल डालने से अच्छा लगता है देखने में। अब अब हम ये मैदा को लेते हैं और सारे को चाकू के से काट लिया है हमने। अब इससे पेड़ा बना के गोल गोल बेल लेंगे। दोस्तों, हम गुजिया बनाने का आपको दो तरीका दिखाएँगे। इसे हम बेल रहे हैं, देखिए ना ज़्यादा मोटा हो और ना ज़्यादा पतला। अब पहले तो हम आपको सांचे पे दिखाएँगे। ये देखिए, हमने एक पूरी सांचे पे डाल लिया और बीच में डालेंगे, कोई भी साइड में नहीं डालेंगे, बीच में डालेंगे और इसके साइड साइड से हल्का सा पानी लगा देंगे। पानी लगा के और ज़ोर से दबा देना है। ये देखिए बन के तैयार हो गया। क्योंकि आजकल दोस्तों लोग सांचे पे ही बनाते हैं तो जल्दी बनता है, इसलिए सांचे पे आपको बना के हम दिखा रहे हैं। तो आपकी जैसी मर्जी हो आप सांचे पे भी बना सकते हैं और आप अभी हम आपको इससे भी दिखाएँगे जो फॉक से कैसे बनता है। और हमेशा याद रखें कि इसे मैदा लगा के ना बेलें, बेलन में हल्का सा रिफाइन लगा दे और नीचे स्लैब पे भी हल्का सा वो लगा दे, रिफाइन लगा दे, जी बेलने में आपको आसानी होगी।
ये देखिए, हमने बना लिया है, ये तैयार कर लिया है। अब ये हम आपको दिखाएँगे जो एक बार में चार चार पूरी हम कैसे बेले और इसे फोक से कैसे बनाएँगे। ये देखिए, चारों तरफ़ से हमने दबा दिया है इसे पलट के। ये चारों तरफ़ से पानी लगा दे आप और इसे अच्छी तरह अंगूठे के सहारे से इसे दबा दे। फिर फोक से इसे बना देना है डिज़ाइन, कुछ नहीं करना है। ये भी जल्दी ही बनती है। और अब तेल गरम कर लिया है हमने, अच्छा तेल गरम कर लिया है। अब मीडियम फ्लेम पे इसे फिर कर देंगे और इसमें डाल देंगे। ये देखिए, अपने आप ही ये फूलने लग जाता है। इसे ज़्यादा पलटने की ज़रूरत भी नहीं होती है। अब ये देखिए, सिक गया है अच्छी तरह से, हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमारा गुजिया बन के तैयार है।